नमस्कार आप सभी का स्वागत है प्राइम न्यूस 24 में और मैं आपके सथ प्रियंका गर्वाल आज हम एक ऐसी रेली की बात करेंगे और एक ऐसी सभा की बात करेंगे जो की मुझफर नगर में होने वाली थी लेकिन परशाशर ने उसे रोग दिया गया और अब मैं आपको बता देती हूँ वे सभा और रेली कोर निकानलेंग वाले थे वो मैं आपको नाम बता देती हूँ उनका नाम है चंदरशेकर आजाद जो की भीमार्मी से हैं और एक अच्छा खासा संगठन है और आपको एक और बात बता देती हूँ चंदरशेकर का नाम तब उजाकर हुआ जब 2 अपरेल को भारत बंद कर दिया गया था दरसल उसके बाद चंद शिकर आजाद को जेल हो गई थी लेकिन उन्होंने रिया होने के बाद भाजपा के खिलाफ लगातार बोलते रहे और बोल रहे हैं ये भी एक कारण हो सकता है कि सरकार ने उन पर रोक लगा दी गई है कि वह मुझे फनगर क्योंकि एक सवेदन शील शहर है क्योंकि यहां पर बहुत सीरियस महौल रहता है इसलिए उन्हें इस बैठक के लिए रोक दिया गया और मैं आपको पता देती हूँ मैंने इस शब्द का परियोग क्यों किया है क्योंकि सवेदन शीलता का मतलब होता है कि यहां की राजनीती बहुत सीरियस है और यहां का महौल बहुत करमाया हुआ रहता है इसलिए परशाशन ने इस रेली और इस बैठक के लिए रोक दिया गया मैं आपको बता देती हूँ भीम आर्मी के बारे में कि उनसे लाखो कारी करता है जुड़ चुके हैं और ऐसा लगता है कि 2019 में वो भाजपा को काफी नुकसान पहुचा सकते हैं लेकिन एक बात और है कि अगर भीम आर्मी भाजपा के साथ नहीं है तो वे कौन सी पार्टी के साथ जा सकती है और किसे फाइदा पहुचा सकती है क्या हुए सपा के साथ जाएगी या कॉंग्रेस के या मायवती जी के साथ जा सकती है मायवती जी का नाम मैंने इसलिए लिया है क्योंकि कहीं बार चंदरशी कराजाद ने ये कहा है कि वे मायवती को परधान मंत्री के रूप में देखना चाहते हैं लेकिन मायवती जी कहती है कि मुझे इस बास से कोई मतलब नहीं है बलकि भी मारमी वाले ये सिर्फ फैलाव कर रहे है क्योंकि 2019 का चुनाव आने वाला है अब देखने वाली बात है कि भी मारमी किस के साथ जाएगी या वे खुद से चुनाव लड़ेगी या किसी के साथ गटबंधन करकर चुनाव लड़ेगी ये आने वाला समय ही पताएगा 2019 में कौन सी पारटी किसके साथ गटबंधन करेगी और किसके साथ जाएगी और इसे जामाम न्यूस के लिए आप देखते रहेए मेरे साथ प्राइम न्यूस 24 को अगले कारिकरम में हम बात करेंगे गटबंधन की कि कौन सी पार्टी किसके साथ गडबंदन कर सकती है और क्या ये राम मंदिर का मुद्धा फिर दुबारा उठा दिया जाएगा या इस मंदिर के उपर फिर से विवाद उठेंगे जो की 2019 पर चुनाव के तोर पर नजर आएंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें और शेयर करें सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को दबा कर हमारी ताज़तरी खबरों से अपडेट रहें